महाशिवरात्रि के दिन भूल से भी न शिवलिंग पर न चढ़ाए ये पांच चीजें। भगवान शिव हो सकते हैं नाराज। आज आपको बता रहे हैं भगवान शिव के बारे में। भगवान शिव को सबसे शक्तिशाली परमेश्वर माना जाता है और एक बात जिनकी पूजा केवल हिंदू नहीं बल्कि हर धर्म किसी न किसी रूप में करता है। एक बात और, वैसे तो भगवान शिव की पूजा करने से हर मनोकामना पूरी होती है। ऐसे में भगवान शिव का एक रूप शिवलिंग भी है और शिवलिंग ब्रह्मन का प्रतीक है। वैसे तो शिवलिंग के पूजन से सभी प्रकार की इच्छा पूर्ण होती है, पर इसके पूजन में भी विशेष सावधानियां बरतने की आवश्यकता है और यदि आप शिवलिंग की पूजा करते हैं तो कुछ विशेष सावधानियां बरते। भगवान शिव के पूजन के समय इन पांच चीजों के प्रयोग से बचे। तुलसी पत्र न चढ़ाएं। आपको बता दें कि भगवान शिव के पूजन के समय तुलसी पत्र न चढ़ाए। तुलसी को भगवान विष्णु की पत्नी रूप में स्वीकार किया है और शिवलिंग की पूजा करते समय तुलसी नहीं चढ़ानी चाहिए। एक बात और बता दे कि लाल सिंदूर को सुहागन की निशानी माना जाता है और वही भगवान शिव को बैरागी मन जाता है, इसलिए शिवलिंग पर लाल सिंदूर चढ़ाने की शास्त्रों में मनाही है। तामसिक वस्तुएं न चढ़ाई। हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि भगवान शिव योगी माने जाते हैं और जबकि लहसुन, प्यार और बैंगन आदि सब्जियां को तामसी माना जाता है, पर ये सभी चीजें शिवलिंग पर नहीं चढ़ानी चाहिए। टूटे चावल न चढ़ाए। हमेशा ध्यान रहे कि शिवलिंग के पूजन के समय जल चढ़ाना आवश्यक होता है और जल चढ़ाते समय ध्यान रहे कि उसमें टूटे हुए चावल न हो, क्योंकि टूटे चावल को अशुद्ध माना जाता है। एक बात और, वही साबुत चावल चढ़ाना शास्त्रों के अनुसार शुभ माना जाता है। तिल न चढ़ाए।